दोस्तों हैदराबाद को बनाने थे एक सौ तिरानवे रन और इसके बाद मैच में हुआ चमत्कार। जी हां दोस्तों, आईपीएल का पच्चीसवां मुकाबला सनराइजर्स हैदराबाद और मुंबई इंडियंस की टीम के बीच राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम में खेला गया, जहां इस बड़े मुकाबले में हैदराबाद ने टॉस जीतकर गेंदबाजी चुनी और जब इसके बाद मुंबई की टीम पारी की शुरुआत करने उतरी तो उनकी शुरुआत इस मैच में रोहित और ईशान किशन ने काफी ताबड़तोड़ अंदाज में करवाई थी, जहां दोनों बल्लेबाज आज के मैच में लाजवाब लय में दिख रहे थे। लेकिन इकतालीस रन के स्कोर पर टी नटराजन ने रोहित को आउट कर दिया और कप्तान रोहित अट्ठाईस रन बनाकर आउट हो गए। जहां इसके बाद बैटिंग करने कैमरॉन ग्रीन उतरे, जहां ग्रीन तो शुरुआत में इस मैच में काफी बेकार बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन एक तरफ ईशान किशन का बल्ला इस मैच में आग उगल रहा था। लेकिन जब बारहवां ओवर मार्को यानसन डालने आए तो उन्होंने इस ओवर में मुंबई को दो झटके देकर ईशान किशन और सूर्य कुमार को आउट कर दिया था। जहां ईशान किशन अड़तीस रन बनाकर आउट हुए तो सूर्य कुमार यादव ने सात रन बनाए थे। तो इसके बाद बैटिंग करने तिलक वर्मा उतरे और दोस्तों तिलक वर्मा तो इस मैच में हैदराबाद की गेंदबाजों के पीछे पड़ गए थे, क्योंकि वो इस मैच में एक के बाद एक बेहतरीन शॉट खेल रहे थे और वो काफी तेजी से रन बना रहे थे। तो इसी बीच कैमरॉन ग्रीन भी लाजवाब बैटिंग करने लग गए थे, जहां इसके बाद तिलक वर्मा एक के बाद एक चार छक्के जड़ चुके थे। लेकिन एक सौ इक्यावन रन के स्कोर पर भुवनेश्वर कुमार ने तिलक वर्मा को आउट कर दिया और तिलक वर्मा केवल सत्रह गेंदों में सैंतीस रनों की ताबड़तोड़ पारी खेलकर आउट हुए थे। तो इसके बाद बैटिंग करने टिम डेविड उतरे, लेकिन एक तरफ कैमरॉन ग्रीन इस मैच में लाजवाब बैटिंग कर रहे थे और इसके बाद उन्होंने केवल तैंतीस गेंदों में अपने पचास रन पूरे कर डाले थे। और इसके बाद इनकी बेहतरीन बल्लेबाजी की वजह से मुंबई की टीम ने एक सौ बयानवे रन बनाए पांच विकेट के नुकसान पर। हालांकि आखिरी गेंद पर टिम डेविड दो रन भागने के चक्कर में आउट हो गए थे और वो सोलह रन बनाकर आउट हुए थे। तो इस मैच में कैमरॉन ग्रीन ने चालीस गेंदों में चौसठ रनों की शानदार पारी खेली और वो not out रहे। तो इस मैच में मार्को येंसन को दो विकेट हाथ लगी थी। तो अब हैदराबाद की टीम को ये मुकाबला जीतने के लिए एक सौ तिरानवे रन बनाने थे। और जब हैदराबाद टारगेट का पीछा करने उतरी तो उनकी शुरुआत इस मैच में बेहद ही खराब रही, क्योंकि जेसन ब्रेंडेडॉफ ने पच्चीस रन के स्कोर पर उनको दो झटके दे दिए थे और हैरी ब्रुक और त्रिपाठी बेहद ही खराब बल्लेबाजी करके आउट हो गए थे। जहां इसके बाद मयंक अग्रवाल और कप्तान एडन मार्करम शानदार बल्लेबाजी कर रहे थे और हैदराबाद की पारी को संभाल कर आगे बढ़ा रहे थे। लेकिन इसके बाद हैदराबाद को बैक टू बैक दो बड़े झटके लगे, जहां इकहत्तर रन के स्कोर पर कैमरॉन ग्रीन ने कप्तान मार्करम को आउट करा और मार्करम बाईस रन बनाकर आउट हुए। तो अगले ही ओवर में अभिषेक शर्मा को पीयूष चावला ने आउट कर दिया था। जहां इसके बाद बैटिंग करने हेनरिक क्लासन उतरे, जहां क्लासन ने इस मैच में ताबड़तोड़ बल्लेबाजी करी और उन्होंने एक के बाद एक दो छक्के जड़ दिए थे और उन्होंने केवल सोलह गेंदों में छत्तीस रन बना दिए थे, लेकिन उनको भी एक सौ सत्ताईस रन के स्कोर पर पीयूष चावला ने आउट कर दिया।
लेकिन एक तरफ इस मैच में मयंक अग्रवाल काफी बेहतरीन बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन उनको भी एक सौ बत्तीस रन के स्कोर पर रायले मेरिडेट ने आउट कर दिया और मयंक अग्रवाल इकतालीस गेंदों में अड़तालीस रन बनाकर आउट हुए थे। जहां इसके बाद मार्को येंसन ने छह गेंदों में तेरह रन बनाए, लेकिन वो भी रायले मेरिडेट की गेंद का शिकार बन गए थे। जहां इसके बाद वॉशिंगटन सुंदर अच्छी बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन वो भी एक सौ पैंसठ रन के स्कोर पर एक रन चुराने के चक्कर में रन आउट हो बैठे। इसके बाद हैदराबाद को आखिरी बारह गेंदों पर चौबीस रन बनाने थे और इस स्ट्राइक पर अब्दुल समद और भुवनेश्वर कुमार थे। और इसके बाद हैदराबाद को आखिरी ओवर में बीस रन बनाने थे और आखिरी ओवर अर्जुन तेंदुलकर डालने आए, जहां तेंदुलकर की दूसरी गेंद पर अब्दुल समद दो रन भागने के चक्कर में रन आउट हो गए थे। और इसके बाद पांचवी गेंद पर उन्होंने भुवनेश्वर कुमार को आउट करके हैदराबाद की टीम को एक सौ अठहत्तर रन के स्कोर पर ऑल आउट मार दिया और मुंबई की टीम ये मुकाबला चौदह रनों से जीत गई है।